हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। teacher kaise bne की सीरीज़ में ये दूसरा वीडियो है और इस वीडियो में बातचीत करेंगे teacher बनने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन, यानी कि आपकी शैक्षिक योग्यता क्या होनी चाहिए, सैलरी प्लस कंफर्ट आपका कितना रहेगा, वेतन आपका क्या रहेगा, कंफर्टेबिलिटी जोन कितना ज़्यादा है और रुझान इसी वजह से शिक्षक बनने की तरफ लोगों का ज़्यादा रहा है, आकर्षक नौकरी है और जाहिर सी बात है आप वेल अपडेटेड आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी तो ही आप इस तरफ आँखें उठाकर देखेंगे। और मेनी फील्ड टू earn, कई ढेर सारे फील्ड्स हैं जो आप लोग नहीं जानते या जानते भी हैं तो उस पर इतना फोकस नहीं करते हैं। इस वीडियो में उन सभी चीज़ों पर बातचीत करेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर और भी कई इंपॉर्टेंट सेक्टर्स हैं जिस पर आपको फोकस करना चाहिए और किस तरीके से आप उस पर, उस तरफ रुझान कर सकते हैं। इस वीडियो में सभी चीज़ों पर बातचीत करेंगे। इन तरीकों से पढ़ाकर आप अच्छे पैसे भी कमा सकते हैं, तो कौन-कौन से वो तरीके हैं उस पर भी बातचीत करेंगे। तो चलिए फटाफट बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करिएगा, बिना स्किप किए वीडियो को बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा। और अभी ये सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ आएंगी, लगातार आपको 8 से 10 वीडियोज़ मिलेंगी, तो पूरी प्लेलिस्ट मैं क्रिएट कर दूंगा। डिस्क्रिप्शन में पूरी प्लेलिस्ट की लिंक भी दे दे रहा हूँ जो Teacher Help के नाम से है, ताकि आपकी बहुत ढेर सारी मदद हो सके। तो वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करेंगे। अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं तो आप एक वेल प्रोनाउंस्ड स्कॉलर हो सकते हैं इन बिटवीन मिड रेंज। देखिए टॉप जो टॉपर्स होते हैं अपनी क्लास के, वो बहुत हाई फील्ड की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। वो आ, कह सकता हूँ कि काफ़ी ज़्यादा इंजीनियरिंग हो गया, मेडिकल्स हो गया और सीए अकाउंटेंट्स हो गए, वो उस तरफ फोकस रहेंगे। लेकिन जो मिड रेंज होती है ना, वेल एजुकेटेड लोग जिनको मैं बोलूँगा, या जैसे टॉपर्स होते हैं 90 प्लस वाले, उनकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, वो एक्सेप्शन है अनटिल अनलेस कि उनके अंदर ये आ, कीड़ा है कि वो एक शिक्षक बनेंगे और समाज को नई दिशा देंगे। लेकिन जो मिड बिटवीन रहते हैं 50 टू 70 के बीच वाले, ये ज़्यादा फोकस्ड होते हैं इस तरफ में। तो सबसे पहले आपको बात करूँ एजुकेशन क्वालिफिकेशन में, तो कई प्रकार के आप शिक्षक बन सकते हैं। पहले आप नर्सरी teacher बन सकते हैं, आप प्राइमरी teacher बन सकते हैं, आप trained graduate teacher TGT teacher बन सकते हैं, आप पीजीटी teacher बन सकते हैं। तो 0 टू 12 क्लास तक teacher होते हैं, उसके बाद आप प्रोफेसर कह सकते हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर कर सकते हैं, साइंटिस्ट कर सकते हैं, रिसर्च स्कॉलर कह सकते हैं, लेकिन क्लास 12 तक आप teacher होते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं।
नर्सरी teacher बनने के लिए आपके पास कम से कम कक्षा बारहवीं आपकी होनी चाहिए, क्लास ट्वेल्थ आप होनी चाहिए अच्छे से। और इसके बाद NTT course, nursery teachers training certificate आपके पास होना चाहिए। और ये आपका, आपके परसेंटेज बेसिस पर डायरेक्ट एडमिशन होता है या फिर एग्ज़ाम कंडक्ट इसके लिए किया जाता है। कई प्राइवेट आपके इंस्टीट्यूट्स हैं, कई ढेर सारे इंस्टीट्यूट हैं जो एनटीटी कोर्स कराते हैं, आप उससे एनरोल होके अपना आगे का फ्यूचर बना सकते हैं। दूसरा है प्राइमरी teacher, जिसका सबसे ज़्यादा स्कोप इस समय देखा जा रहा है। और आपको बता दूं, आने वाले समय में नर्सरी टीचर्स का बहुत ज़्यादा स्कोप बढ़ने वाला है, क्योंकि सरकार प्री प्राइमरी कॉन्सेप्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस्ड होकर काम कर रही है, जो आपके लिए बहुत आने वाले समय में लॉट आएगा। लॉट मतलब समझते कि पूरा ढेर आएगा पदों का शिक्षकों के लिए, तो बहुत इंपॉर्टेंट है वो। प्राइमरी teacher की बात करें तो कम से कम आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, प्लस आप बीटीसी या डीएलएड के नाम से जो जाना जाता है, डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन, ये आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, या आप फिर बीएड होनी चाहिए, बैचलर होनी चाहिए एजुकेशन में, या एक और कोर्स कराया जाता है क्लास ट्वेल्थ के बाद चार साल का जो कोर्स होता है BElEd, bachelor in elementary education, उस कोर्स को आप कर सकते हैं। ग्रेजुएशन के पास अमूमन दो साल का आपका बीटीसी या डीएलएड कोर्स होता है और बीएड भी दो साल का ही होता है। लेकिन अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी से अगर आप पीजी हैं तो आप एक साल में बीएड कंप्लीट कर सकते हैं, ग्रेजुएट हैं तो आप दो साल लगेंगे, और कक्षा बारहवीं के बाद आप चार साल में बीएड प्रोग्राम कंप्लीट कर सकते हैं। बात करें टीजीटी teacher की, तो टीजीटी teacher के लिए भी वही सेम क्वालिफिकेशन है आपकी, ग्रेजुएशन प्लस बीएड आप होनी चाहिए, और पीजीटी teacher के लिए आपका पीजी होना चाहिए। BEd is optional among this. और टीजीटी में सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की प्रॉब्लम आती है, और उस पर भी आने वाले समय में मैंने सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के ऊपर दो डिफरेंट वीडियोस बनाई हैं, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, Teacher Help के नाम से, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा। अब बातचीत करते हैं आगे कि आगे क्या है, आपको एजुकेशन फील्ड क्या-क्या हो सकती है आपकी, क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा फोकस करना है आपको, कई ऑप्शंस दिखाने हैं मुझे इस वीडियो में, है ना। तो एजुकेशन फील्ड में कई ढेर सारे आपके पास ऑप्शंस हैं teacher बनने के बेसिस पे। आपने अपनी आ, सारी स्टडी कर ली, आप ग्रेजुएट हो गए और आप एजुकेशन फील्ड में डिप्लोमा या डिग्री आपने प्राप्त कर ली, बीएड कर लिया या बीटीसी डीएलएड कर लिया, आपने डीएड कर लिया, बीएलएड कर लिया। तो अब आपके पास ऑप्शंस क्या हैं, क्या-क्या ऑप्शंस हैं, आप एज अ teacher कैसे अपने आप को देख सकते हैं आने वाले सालों में। आप होम ट्यूशन्स के ज़रिए, आप देखिए होम ट्यूशन और ये कोचिंग, ये दो इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इसमें होम ट्यूशन आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस को बूस्टअप करने के लिए, इन्हेंस करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो होम ट्यूशन, देखिए होम ट्यूशन के बारे में अभी डीपली डिस्कस करूँगा। होम ट्यूशन हो गया, कोचिंग में कैरियर आप बहुत बेस्ट तरीके से आप अपनी बना सकते हैं। प्राइवेट स्कूल्स बहुत कंफर्टेबल जोन दे रहे हैं, बहुत अच्छे पैकेजेस आपको अवेलेबल करा रहे हैं। गवर्नमेंट स्कूल्स तो अपने आप में हैं ही, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस, गवर्नमेंट सेक्टर्स और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म आजकल तो बहुत चल चुका है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, ओटीजी इतने बेसिक फंडामेंटल हैं कि आपके पास मतलब वो चीज़ें भी अवेलेबल नहीं हैं, बहुत महंगे महंगे सेटअप की ज़रूरत भी नहीं है। आपके पास एक मोबाइल फ़ोन है, आप एजुकेटेड हैं, आपके पास ज्ञान है, तो आप अपना ज्ञान विस्तार कर सकते हैं इन प्लेटफॉर्म्स पे और अच्छी खासी आप अर्निंग भी कर सकते हैं और आप फेमस भी हो सकते हैं अपने knowledge basis point of view से। अगर आपके पास कुछ अलग है लोगों से तो आप ज़रूर दीजिए, आप ज़रूर आगे जाएंगे। एक एक करके बातचीत करेंगे। पहले सैलरी जो आपको सबसे ज़्यादा अट्रैक्ट करती है उसके बारे में बातचीत कर लूँ। नर्सरी teacher आप हैं, चाहे प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में हो चाहे आप गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट में हो, आपकी सैलरी लगभग पाँच हज़ार से स्टार्ट होकर बीस हज़ार तक के आसपास रहती है। प्राइमरी teacher की वहीं दस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार के बीच में। टीजीटी teacher आप हैं तो आप पच्चीस से पचपन के बीच में और पीजीटी हैं आप तो तीस से सत्तर के अराउंड में। ये अप्रॉक्सीमेट सैलरी है, कम ज़्यादा हो सकती है। नर्सरी teacher फिर से बोल दूँ, जो जूनियर बच्चे जो होते हैं, जो प्ले ग्रुप कह लूँ मैं उनको, यानी लोअर के kindergarten group, upper kindergarten group, senior KG है, यानी कि क्लास वन के पहले पहले जितनी पढ़ाई यहाँ होती है वो नर्सरी के अंतर्गत आती है। प्राइमरी में class one to five primary में आते हैं या अपर प्राइमरी में सिक्स टू एट आ जाता है, यानी प्राइमरी में ही ओवरऑल वन टू एट आप देख सकते हो। और उसके बाद टीजीटी आपके लिए क्लास नाइन्थ और टेंथ और पीजीटी के लिए क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ, ठीक है, इतना है आपका। अब एक एक करके बातचीत कर लेते हैं। होम ट्यूशन्स, होम ट्यूशन्स आप दो तरीके से अरेंज करा सकते हो। एक आप बच्चों को खुद अपने घर पे बुला सकते हो या फिर आप किसी के घर जाकर होम ट्यूशन करा सकते हो अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा दिमाग लगाने की आवश्यकता है। आपके पास एक घंटे हैं, ठीक है ना, और आप प्रिपेयर्ड कर रहे हैं आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए, कहीं और भी इंटरव्यू दे रहे हैं प्राइवेट अच्छे अच्छे वेल स्कूल्स में, जैसे दिल्ली डीपीएस हो गया, आपके ढेर सारे हैं जो स्पेशल स्कूल्स हैं जहाँ पर अच्छी खासी सैलरी होती है और अच्छा खासा स्टैंडर्ड है आपका, तो वहाँ पर जाने के लिए आप इंटरव्यूज़ दे रहे हो और गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के लिए एग्ज़ाम क्रैक कर रहे हो, प्रिपरेशन कर रहे हो और आप एक दो घंटे अपने निकालते हो, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है होम ट्यूशन। होम ट्यूशन आप दो तरीके से कर सकते हो, एक आप घर पे बच्चों को बुलाकर, एक जाकर। देखिए इसमें दिमाग क्या लगाना है कि एक घंटे में आपके पास, जैसे किसी के यहाँ जाते हो आप तो एक घंटे में एक बच्चे को आप टाइम दोगे और कुछ मंथली अर्निंग आपकी होती है, है ना।
आप कह सकते हो कि मेरा जेब खर्च निकल जा रहा है। लेकिन अगर आप इसमें भी दिमाग लगाओगे तो एक साथ एक घंटे में कई बच्चों को एक साथ बैठा सकते हो आप, और एक साथ एज अ सब कोचिंग इंस्टीट्यूट की तरह आप काम कर सकते हो, कोचिंग क्लास की तरह, सब कोचिंग क्लास की तरह, और एक घंटे में आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। ये एक अलग तरीका है जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। दूसरा है कोचिंग क्लासेस। कोचिंग क्लास में आप ऐसे ऐसे कोचिंग क्लास हैं जहाँ पर आप बहुत अच्छा इस्टेब्लिश हो सकते हो अच्छे पैकेजेस पे, अच्छा खासा पैकेज है, और अगर आप वहाँ पर आपके पास बहुत डिफरेंट नॉलेज है और जो ग्रैप्स करा देते हो आप अपने स्टूडेंट को, तो आपकी डिमांड दिन पर दिन बढ़ती जाएगी। और ऐसे ऐसे कोचिंग इंस्टीट्यूट है जहाँ पर गवर्नमेंट सेक्टर में भी पढ़ाने वाले या अच्छे अच्छे इस्टेब्लिश्ड लोग भी उतने पैसे नहीं, पैकेज नहीं कमा रहे हैं जितना कोचिंग इंस्टीट्यूट के टीचर्स कमा रहे हैं। बता रहा हूँ लाखों में कई लाख पैकेजेस होते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कोचिंग इंस्टीट्यूट्स, और आप मोटिवेट भी होते हो, इतने लोगों को आप ज्ञान दे रहे हो, इतना कुछ आपको सीखने को मिल रहा है, आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो रहा है और आप प्रिपेयर्ड भी करते जा रहे हो, तो ये कहीं ना कहीं एक अच्छा ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन है आपका, तीसरा ऑप्शन है कि प्राइवेट स्कूल्स। प्राइवेट स्कूल में छोटे स्कूल से आप स्टार्ट करके बड़े स्कूल तक अपना एम्बिशन रख सकते हो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बेसिस पर, और आपके अंदर कितना मोटिवेशन है, जुनून कितना है कि आपके अंदर जो क्वालिटी है वो ज़्यादा स्पेशल बच्चों तक पहुंचा सकते हो, और उस हिसाब से आपकी दी हुई ज्ञान का आपको अच्छा खासा मूल्य मिले, है ना। क्योंकि हम देखिए पारिश्रमिक अपना लेते हैं, मेहनत का अपना पैसा लेते हैं, है ना, और अच्छा खासा इस्टेब्लिश इंसान है। अब प्राइवेट स्कूल में डीपीएस हो गया, दिल्ली पब्लिक स्कूल्स हो गए, सेंट जॉन्स के ढेर सारे स्कूल्स हो गए जो अपने आप में इस्टेब्लिश्ड हैं। तो यहाँ पर अगर आप पढ़ाते हैं तो सोसाइटी में आपका नाम भी होता है कि वहाँ वो बच्चा पढ़ा रहा है, है ना, और अच्छा खासा उसका पैकेज है। क्योंकि आज के समाज में आप किसी को मैटर नहीं करता कि आप कहाँ क्या कर रहे हो, मैटर ये करता है कि आप कितना ज़्यादा पैकेज उठा रहे हो, कितना वेल इस्टेब्लिश्ड हो, बस ये इम्पोर्टेंट मैटर करता है। एजुकेशन फील्ड में अगला है government schools, government sector, government institution बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए गवर्नमेंट स्कूल्स की बात करें तो ये आपके पास ऑप्शन है। एक तो आप डायरेक्ट एग्ज़ाम क्रैक करके आप यहाँ पर पहुँचो, मेरिट के अनुसार आप बहुत मेरिटोरियस हो, या फिर कई के वी एस हो गया, एन वी एस हो गया, या कई दिल्ली के ऐसे स्कूल्स हैं, कई स्कूल्स ऐसे हैं जो आपको संविदा के तौर पर है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर डायरेक्ट इंटरव्यू कॉल करते हैं और डायरेक्ट आप जाइए और आप लगभग ग्यारह महीने का कॉन्ट्रैक्ट होता है, फिर वो रिन्यूअल होता रहता है और आप गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से जुड़कर पढ़ाने का आपका सपना पूरा हो जाता है और आप लगे रहते हैं तो कुछ सालों बाद आप परमानेंट भी हो जाते हैं यहाँ पर। और बाहर डायरेक्ट एग्ज़ाम आप क्वालिफाई करके जाते हैं तो आप तो परमानेंट हैं ही। तो एक ये ऑप्शन है एज अ teacher अपने कैरियर को फर्निश करने का।
और उसके बाद ऑनलाइन प्लेटफॉर्म तो आज के समय की सबसे ज़्यादा डिमांडिंग प्लेटफॉर्म है, सबसे ज़्यादा डिमांडिंग कैरियर ऑप्शन है as a teacher. Online platform में ढेर सारे इंस्टीट्यूट्स हैं और लगातार इंस्टीट्यूट आते जा रहे हैं। आप इसमें भी दो तरीके से काम कर सकते हो। आप सेल्फ इंडिविजुअल की तरह काम स्टार्ट कर सकते हो या फिर आप किसी इंस्टीट्यूट से जुड़कर जो ऑनलाइन हैं, अपना कैरियर बिल्डअप किए हुए हैं, आप उनसे जुड़कर अपना कैरियर बना सकते हो और अच्छा खासा पैकेज भी आप यहाँ से उठा सकते हो। तो आई होप कि आपको मैंने teacher kaise bne और ये आपकी टोटल डिपेंड है। और मैं लास्ट बट नॉट लीस्ट एक ही बात बोलूँगा कि अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन को इतना बढ़ाइए कि आप सबसे कुछ अलग दिखें, क्योंकि आज जो मांग है, जो डिमांड है, सबसे लीक से हटकर, भीड़ से हटकर जिसने कुछ किया है उसकी डिमांड सबसे ज़्यादा है। और अगर आप प्राइवेट सेक्टर में भी हैं तो आपके पैकेज इतने हाई रहेंगे कि दूसरे इंस्टीट्यूट वाले आपको कॉल करेंगे। अगर आप 10 लाख का पैकेज भी कहीं उठा रहे हैं तो वहाँ पर आपको 12-15 लाख बुलाकर आपको बुलाया जाएगा, ऑफ़र किया जाएगा। तो ये आपके टोटल डिपेंड है आपके नॉलेज के ऊपर। तो खुद को उतना फर्निश करिए, एजुकेटेड होइए और बहुत कंफर्ट जोन में रहिए। बहुत ईजी जॉब है अगर आप वेल एजुकेटेड हैं तो, लेकिन बहुत कुछ देना है समाज को, नई नई दिशा देनी रहती है, teacher का ही काम रहता है और खुद आप वहाँ रहते हो। शिक्षक का काम ही है कि शिक्षक वो सड़क है जिस पर गुजर कर छात्र बहुत आगे निकल जाते हैं। इस बात को याद रखिएगा। बाकी की लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए। डिस्क्रिप्शन में और ढेर सारी लिंक है, वीडियोस ऐसी आती रहेंगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करते रहिए। Thank you so much.